हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हो? राधे राधे, गुड मॉर्निंग। आप सभी को प्यार भरा गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोगों के डिमांड पे क्लोथ वॉशिंग का वीडियो लेकर के आई हूँ। तो आप लोग इसे फुल वॉच करना, प्यार देना, सपोर्ट देना। तो यही देखिए, कुछ कपड़े तो रेगुलर हो ही जाते हैं, बट आज एक चादर है, हमारी एक साड़ी है और कुछ जो भी हम लोगों ने पहना है वही है। तो आज मैं नाइटी पहन रखी हूँ, ये सिंपल सा ऐसी घर में, क्योंकि प्रिसू ने कल उसकी, उनकी तबीयत ने थोड़ी ठीक नहीं है, इसी वजह से वो वोमिटिंग कर दी थी। तो उल्टी करने की वजह से फ्रेंड्स मेरे जो सूट पहनी थी वो ख़राब हो गए थे। तो मैं बोली कि क्या फिर से सूट निकालूं, ऐसे तो जानते ही औरतों का थोड़ा सा असकत हो ही जाता है। तो मैं यही नाइटी ऐसे ही पहन ली थी फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोगों के डिमांड पे ये वीडियो लेकर के आई हूँ, इसे फुल वॉच करना। तो चलते हैं अब कपड़ा धोने, तो आप लोग भी चलिए हमारे साथ बने रहिए। तो फिर फ्रेंड्स देखिए, मैं आ गई हूँ बाथरूम में कपड़े धुलने के लिए। इतने सारे कपड़े हैं वो निकाल के मैंने रख लिए हैं। अब चलिए इसे धुलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं हमेशा कपड़े धुलने में सर्फ एक्सेल का ही यूज़ करती हूँ। सर्फ एक्सेल का सर्फ और सर्फ एक्सेल के ही साबुन, क्योंकि साबुन इसलिए फ्रेंड्स ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे बच्चे के छोटे-छोटे कपड़े होते हैं ना, तो उसमें साबुन मार दीजिए, ज़्यादा आसानी होती है और साफ़ भी हो जाता है और आसानी भी होती है, आराम से हो जाता है। तो हम हमेशा यही यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। तो आज ज़्यादा कपड़े गंदे नहीं हैं, प्रेसू के भी नहीं हैं और ये चादर भी नहीं है, बस उन्होंने उल्टी की थी, उसी वजह से मुझे ये चादर निकालना पड़ा, क्योंकि एक दिन पहले ही मैंने ये चादर को डाला था। तो अब देखिए फ्रेंड्स, यही है सर्फ एक्सेल में मैं अब जा रही हूँ सारा कपड़ा डालने। ये अच्छा रहता है फ्रेंड्स। बाकी और भी सर्फ यूज़ करो, लोग कहते हैं कि चादर के लिए अलग करो, उसके लिए अलग करो, उसके लिए अलग करो, लेकिन कितना भी कहें फ्रेंड्स, मेरे लिए तो यही सही रहता है। वो सब सब कहने की बात होती है। बाकी मुझे सबसे बेस्ट में यही सर्फ लगता है। और बाकी आप लोग कौन सा यूज़ करते हो जो कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। तो आज ये वीडियो फुल वॉच कीजिएगा। जो हमारे चैनल पर नए आए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि मुझसे रिलेटेड वीडियो सीधे उन तक पहुंचे। और आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट देना फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोग जो बोलते हैं वही मैं ले करके आती हूँ। तो आप लोग हमें सपोर्ट कीजिए फ्रेंड्स। और आपको किस तरह की वीडियो देखनी है कमेंट करके बताइएगा। तो मैं ज़रूर आप लोगों के डिमांड पे उस तरह की वीडियो लेकर के आऊँगी, कोशिश करूँगी बनाने की। तो फ्रेंड्स, थोड़ी सी आप लोग मैनेज करना, अगर मेरी वीडियो में थोड़ी बहुत भी कमी हो तो आप लोग उसे थोड़ा सा मैनेज करना और ज़रूर बताना कि ये कमी है, आप ऐसे कीजिए। तो देखिए, मैंने पूरा कपड़े पहले अलग से, वो जो हमारी साड़ी थी, प्रीसू के एक दो कपड़े पड़े थे, वो सर्फ एक्सेल में अलग से करके एक बाल्टी में बोत करके रगड़ रगड़ करके हाथ से और रख ली हूँ निचोड़ करके। और फिर चादर को मैं अलग से डालूँगी। एक दिन आप लोगों से मैं और शेयर करूँगी क्लॉथ वॉशिंग वाला। आप लोग अगर देखे होंगे तो कह कह ही रहे होंगे हमारे बारे में कि ये वॉशिंग मशीन रहते हुए अगर देखा होगा तो ज़रूर आप लोग सोच रहे होंगे कि वॉशिंग मशीन रहते हुए ये हाथ से क्यों धुलती हैं कपड़े को। तो ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत है। मकान मालिक ने ऐसा नल लगा रखा है कि मेरे मतलब पानी जो पाइप से भरने वाला होता है तो वो मुझे बाल्टी से डालना होता है। तो उतना भारी बाल्टी मुझे अभी उठानी नहीं है फ्रेंड्स, भारी चीज़ मैं उठा नहीं सकती। क्योंकि मेरी प्रीसू जो भी है वो मतलब ऑपरेशन से हैं, बड़े ऑपरेशन से। तो इसी वजह से मुझे डॉक्टर ने भारी चीज़ उठाने को मना कर रखा है। लेकिन फिर भी क्या करूँ, काम तो है तो करना तो है, पड़ता है ना फ्रेंड्स। तो यही देखिए मैं सब सारे कपड़े बारी बारी से धुल ले रही हूँ। हमारी मदद हमारी बेटी भी कर रही है। देखिए मग से पानी दे रही हैं, हमारा हेल्प करती हैं, बहुत अभी से ही हेल्प कर देती हैं। <laughs> बदमाशी भी करती हैं, काम भी करती हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैं एक एक करके रगड़ रगड़ करके पहले ये सब छोटे छोटे कपड़े जो भी है मैं धुल लूँगी। और साबुन का यूज़ मैं इसमें करती अगर गंदा होता ज़्यादा तो बट गंदा नहीं है फ्रेंड्स तो मैं इसी ब्रश ही मार दूँगी बस थोड़ी सी। और बाकी साफ़ है हमारे सारे कपड़े तो मैंने आपसे तो पहले ही बताया कि मतलब ज़्यादा गंदे नहीं थे, बस थोड़े बहुत ही गंदे थे। क्योंकि चादर तो मैंने कल ही रखा था तो कल डाला तो आज कैसे गंदे हो जाएँगे, वो तो प्रीसू की वजह से हटाना पड़ा है आज। तो कितना भी कर लो तो कपड़ा रोज़ हो ही जाता है, रेगुलर का हमारा कपड़ा होता है, ऐसे ही हो ही जाते हैं फ्रेंड्स। तो ज़्यादा कुछ नहीं था, बस थोड़ा ही बहुत था। तो आजकल इतनी गर्मी हो रखी है ना फ्रेंड्स, गर्मी से तो इंसान का हालत ख़राब है। तो वीडियो वगैरह कुछ भी बनाने का मन नहीं करता, बट आप लोगों के लिए मैं इतना मेहनत से वीडियो बनाती हूँ एक एक कि मैं ही जानती हूँ। बच्चा भी है, थोड़ा सा मूडियल है तो कभी परेशान करता है, कभी कुछ कभी कुछ, उसका मूड है। तो इसी वजह से फ्रेंड्स मैं, मुझे सब कुछ देख के चलना होता है। तो फिर भी मैं, मैं ये नहीं है कि मैं, मेरा वीडियो नहीं जाएगा फ्रेंड्स, कैसे भी हो हमारा वीडियो ज़रूर आप तक पहुंचेगा। मेरा रेगुलर रूटीन हो, चाहे ये कपड़ा क्लॉथ वॉशिंग का हो, फ्रिज क्लीनिंग का, मतलब रूम वॉशिंग का, मतलब जो भी रूम क्लीनिंग का हो, जिसका मतलब हो फ्रेंड्स, हम सारा वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। आप लोग इसके लिए निश्चिंत रहिए, चाहे जैसी भी हालात हो। बट एक चीज़ है फ्रेंड्स कि अगर किसी कोई भी मेहनत से अगर वीडियो बना रहा है तो आप, आपका भी फ़र्ज़ बनता है उसे सपोर्ट दीजिए, प्यार दीजिए, क्योंकि आपके सपोर्ट और प्यार के बिना हज़ार बार हम बोले हैं कि आप ही लोग से सब कुछ है फ्रेंड्स। आप लोग अगर प्यार और सपोर्ट नहीं दोगे तो फिर हमारा कुछ भी नहीं हो सकता है। मैं हमेशा पीछे ही रह जाऊंगी, मैं ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाऊँगी। बट मुझे एक चीज़ आप लोग पे भी भरोसा है कि आज नहीं कर रहे हैं तो कल तो करेंगे ही। तो मैं भी हारूँगी नहीं, थकूँगी नहीं, आपके लिए वीडियो रेगुलर लेके आती रहूँगी। और आप लोग बस यही बताना कि आप लोग को कौन सी वीडियो देखनी है, किस टाइप की वीडियो लेकर के आओ, कि कैसी वीडियो हमारी आपको अच्छी लगती है। तो एक बार ज़रूर आप लोग कमेंट करके बताना ताकि मैं वो सब समझ पाऊँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने कपड़े को रगड़ रगड़ के धुल लिया है। ये साड़ी वगैरह जो भी थे प्रिसू के और मेरे कपड़े, साड़ी, वो सारे कुछ धुल लिए हैं, एक साइड रख लिए, धुल के चादर भी धुल लिया है। तो एक पानी खंगाल ली हूँ उसे को साफ, फिर दूसरा पानी साफ पानी में फिर से खंगालूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि थोड़ा सर्फ ज़्यादा हो गया था इसलिए फेन फेन हो गया था। तो और दो बार ऐसे भी कपड़ा मैं दो बार पानी में धुलती हूँ, <laughs> अभी तो दो ही बार धुल रही हूँ, नहीं तो कभी कभी तो तीन बार भी धुल देती हूँ। क्योंकि देखिए कपड़ा मुझे कुछ भी हो, कैसा भी कपड़ा हो, उसको अगर गंदा देख लूँगी ना तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है फ्रेंड्स। मैं दिन भर लगी रहती हूँ इसी में, मुझे क्योंकि एकदम बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जो भी आ, कि गंदा कपड़ा पड़ा रहे घर में। तो यही था हमारा आज का ब्लॉग फ्रेंड्स, आप लोगों के डिमांड पे मैं ले कर के आई थी। आप लोग इसे प्यार देना, सपोर्ट देना फ्रेंड्स। और हमारी ये वीडियो कैसी लगी आप लोग ज़रूर बताना फ्रेंड्स, क्योंकि आप सभी का कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। और मैं यही कहूँगी फ्रेंड्स कि आप लोग को अगर अच्छा लगे, बुरा लगे, जैसा भी लगे हमारे ये वीडियो तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें बताइए ताकि मैं अपनी गलतियाँ सुधार सकूँ, आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी वीडियो लेकर के आ सकूँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए फ्रेंड्स अब मैं अपना ब्लॉग यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।